आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, railways, any examination, Unacademy की ऐप पे जाओ या फिर वेबसाइट पे, choose the exam that you want to prepare for और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं कोर्स। फायदा ये आपको मिलेगी live class, आप क्वेश्चन पूछ पाएंगे और आप लेक्चर देख पाएंगे फोन पर, कंप्यूटर पे, टैबलेट पे, वेर एवर you want. ये जो ओरिजिनल प्राइसेस है ये पे मत कर देना, यूज द कोड PD10 और यहाँ पे आपको मिलेगा डिस्काउंटेड प्राइस। और पेमेंट के भी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, cards, net banking, UPI, you can even pay in parts. Alright, so start करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। गोवा लिबरेशन डे को हम सेलिब्रेट करते हैं हर साल किस डेट को? आपकी ऑप्शंस हैं twenty fifth of December, thirtieth of December, nineteenth December या फिर फर्स्ट जनवरी। वीडियो पॉज करके एक बार इसको अटेंड कर लो। ओके, सो ये इसका सही आंसर है यहाँ पे ये है nineteenth of December. C, Goa liberation day को हम सेलिब्रेट करते हैं नाइनटीन दिसंबर को, क्योंकि इस दिन इंडियन आर्म फोर्सेज ने फ्री किया था गोवा को पुर्तगाल से। जी आपको पता होगा पुर्तगाल ने गोवा पे राज किया था 450 साल तक और ये राज खत्म हुआ था 1961 में। आप सोच कर देखिए, आज़ादी से भी कई साल बाद तक गोवा एक कॉलोनी था पोर्टुगल और फिर 1961 में इसको आज़ाद किया गया। इसी के एक साल बाद चाइना ने अटैक कर दिया था इंडिया पे। और यहाँ पे आप देख पाएंगे हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जाएंगे Goa to celebrate the sixtieth Goa liberation day. अब देखो गोवा लिबरेशन डे हर साल आता है, मगर जो सिक्सटीएथ एनिवर्सरी है स्पेशल होती है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो ये याद रखना। और गोवा को जो हमने आज़ाद कराया था पुर्तगाल से, ये कराया गया था अंडर ऑपरेशन विजय, ये मिलिट्री ऑपरेशन का नाम है, ठीक है, ये भी याद रख लेना, वेरी इंपॉर्टेंट। ऑलराइट, सो ये क्वेश्चन मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली एक रिपोर्ट सामने आई है एक इंटरनेशनल बॉडी की, रिपोर्ट का नाम है state of the education report for India. आपको बताना है कि कौन सी इंटरनेशनल बॉडी है जिसने ये रिपोर्ट पब्लिश करी है। आपकी ऑप्शंस हैं यूनिसेफ, यूनेस्को, वर्ल्ड बैंक या फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसको एक बार आराम से अटेंड कर लो। ऑलराइट, सो जो सही आंसर है, पता नहीं आपने क्या अटेम्प्ट किया टू बी ऑनेस्ट, बट जो सही आंसर है ये यहाँ पर है बी। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये रिपोर्ट का कवर है, vocational education for state of the education report for India. ये बहुत ही स्पेशल रिपोर्ट है और ये इसका दूसरा एडिशन है जो जो पब्लिश किया है यूनेस्को ने। इन रिपोर्ट्स में यूनेस्को एक तरीके से सजेस्ट करता है भारत सरकार को कि आपको क्या करना चाहिए अपने देश में एजुकेशन के सेक्टर में। और इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में उन्होंने ये कहा है कि टाइम आ चुका है कि वोकेशनल एजुकेशन को प्रेफरेंस देनी होगी। वोकेशनल एजुकेशन मतलब कि कोई स्किल एक्वायर करना। जब बच्चे पढ़ रहे होते हैं, जब स्कूल में होते हैं, तो कोई ना कोई उनको स्किल दी जाए, और स्किल किसी भी टाइप की हो सकती है। हो सकता है कि कारपेंटर की स्किल हो, इलेक्ट्रिशियन की स्किल हो, बहुत से यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं। तो ये स्किल देना काफी इंपॉर्टेंट है ताकि इन द फ्यूचर उनको एज ए टेक्नीशियन आसानी से एम्प्लॉयमेंट मिल पाए। और आपको पता होगा कि इंडिया ऑलरेडी कोशिश ये कर रहा है कि जो हमारी वर्कफोर्स है वो स्किल्ड हो। अभी प्रॉब्लम यही है, आबादी बहुत बड़ी है, वर्कफोर्स बहुत बड़ी है, मगर वर्कफोर्स के पास स्किल बहुत ज़्यादा कम है। और भारत सरकार का गोल है कि 2022 तक हमें 110 मिलियन लोग चाहिए इंडिया में जो स्किल्ड हो, मतलब कि आप कह सकते हैं 11 करोड़ लोग चाहिए इंडिया में जो पार्ट हो ऑफ अ स्किल्ड वर्कफोर्स। ये बात लिखी गई थी national policy of skill development and entrepreneurship ने इन द 2015 डॉक्यूमेंट। और यूनेस्को के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं, ये आपको मिलेंगे पेरिस फ्रांस में। आगे बढ़ते हैं।
ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। पहली बार एक इंडियन जू को मिला है ISO certification from United Kingdom. आपको ये बताना है ये कौन सा जू है। आपके सामने ऑप्शन है यहाँ पर Nehru zoological park Hyderabad, GV Pant high altitude zoo, Rajiv Gandhi zoological park या फिर श्री वेंकटेश्वर जूलॉजिकल पार्क। एक बार वीडियो पॉज करके इसको अटेम्प्ट कर लो, very special question. Okay, so यहाँ पे जो सही आंसर है ये है नेहरू जूलॉजिकल पार्क। ये आपको मिलेगा हैदराबाद में। और यहाँ पे आप देख पाएंगे द हिंदू का आर्टिकल है, Nehru zoological park first, first in India, पहला इंडिया में टू गेट आईएसओ सर्टिफिकेशन, और ये मिलता है क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। और इंडिया में अगर मैं आपको बताऊं सबसे पहला जो जू था यह आया था चेन्नई में, जिसको हम मद्रास जू भी कहते हैं। आज के समय इसका नाम है अरिगनार अन्ना जूलॉजिकल पार्क। आगे बढ़ते हैं, भारत सरकार कोलकाता में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर एक म्यूजियम स्थापित करेगी। नेताजी की किस जयंती पर स्थापित किया जाएगा ये म्यूजियम, ये आपको बताना है। आपकी ऑप्शंस हैं 125th बर्थ एनिवर्सरी, 100वीं बर्थ एनिवर्सरी, 150th बर्थ एनिवर्सरी या फिर 101st बर्थ एनिवर्सरी। ऑलराइट, सो इसका जो सही आंसर है ये मैं अब आपको बता रहा हूँ। सही आंसर यहाँ पर है ए। यहाँ पर आप देखोगे द हिंदू का आर्टिकल है, Netaji museum in Kolkata planned. Culture ministry ने ये बोला है 125th जो उनकी बर्थ एनिवर्सरी होगी 2022 में। ये बहुत ही स्पेशल है और हम चाहते हैं कि इस साल एक बहुत ही खास म्यूजियम सेटअप हो नेताजी की लाइफ पर in Kolkata. So important news, make sure to remember this. आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये टॉपिक रिसेंटली न्यूज में था, मगर मैंने देखा है कि किसी को प्रॉपर क्लैरिटी है नहीं इसके बारे में। देखो, यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया है कि एक देश को डाल दिया है करेंसी मैनिपुलेटर वॉच लिस्ट में। अब वो देश कौन सा है? वेनेजुएला, पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया या इंडिया? एक बार इसको वीडियो पॉज करके अटेंड कर लो। ऑलराइट, सो देखो यहाँ पर जो सही आंसर है ये इंडिया है, मगर जो वर्ड है ना क्वेश्चन के, यहाँ पे ध्यान रखना, मैंने कहा है वॉच लिस्ट, निगरानी सूची। इसका मतलब यह है कि अभी इंडिया को करेंसी मैनिपुलेटर डिक्लेयर नहीं किया है, सिर्फ वॉच लिस्ट में डाला है। और वॉच लिस्ट में बाय द वे बहुत से देश हैं, जैसे कि चाइना है, जापान है, उसके अलावा South Korea, Germany, Italy, Singapore, Malaysia, Thailand, Taiwan. जी हाँ, ताइवान भी इस लिस्ट में आपको मिलेगा। इन सब कंट्रीज को, अ, यूएस कहता है कि ये हो सकता है कि अपनी करेंसी मैनिपुलेट कर रहे हैं। करेंसी मैनिपुलेट मतलब कि इंटरनेशनल ट्रेड में फायदा करने के लिए अपनी करेंसी की वैल्यू अननेचुरल तरीके से कम या ज़्यादा करते हैं, जो मार्केट रूल्स के अगेंस्ट है। तो इसलिए यूएस ने यहाँ पर वॉच लिस्ट में डाला है इन सब कंट्रीज को। India, Thailand, Taiwan latest entry है इस वॉच लिस्ट में। वॉच लिस्ट के आगे एक और लिस्ट होती है करेंसी मैनिपुलेटर की। यहाँ पे यूएस कहता है कि ये देश तो बिल्कुल अपनी जो करेंसी है मैनिपुलेट कर रहे हैं गलत तरीके से। यहाँ पर आपको मिलेंगे दो देश, स्विट्जरलैंड और वियतनाम। सो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है golden peacock environment management award से रिलेटेड। यहाँ पे आपसे ये पूछा जा रहा है कि वो कौन सी कंपनी है जिसको रिसेंटली मिला है golden peacock environment management award. Coal India, SAIL, गेल या फिर ओएनजीसी। ऑलराइट, सो जो इसका सही आंसर है अब मैं आपको ये बताऊंगा। सही आंसर यहाँ पर है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। यहाँ पे आप अगर देखेंगे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को मिला है 2020 का golden peacock environment management award. और सेल क्या है? सेल है एक महारत्न। यहाँ पे आप देखेंगे महारत्न पीएसयू की लिस्ट है, 10 आपको मिलेंगे महारत्न। यहाँ पे गेल, कोल इंडिया, बीएचईएल सबकी लिस्ट है। अच्छा, जो ये पीडीएफ है आपको अगर चाहिए तो मेरा जो टेलीग्राम चैनल है ये ज्वाइन कर लो, नहीं तो जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पे पिन कमेंट में पीडीएफ आपको मिल जाएगी हर वीडियो की। मूविंग ऑन, रिसेंटली 18 दिसंबर 2020 को श्री नितिन गडकरी जी जो यूनियन मिनिस्टर हैं, इन्होंने इनॉग्रेट किया है कौन सा एडिशन हुनर हाट का इन उत्तर प्रदेश। हुनर हाट आपको पता होगा अभी इस साल हो रहा है उत्तर प्रदेश के रामपुर में, और इसको ऑर्गेनाइज कौन सी मिनिस्ट्री करती है? देखो एग्जाम में ज़्यादातर बच्चे लिख के आएंगे, मोस्ट प्रॉब्ली कल्चर मिनिस्ट्री करती होगी। यहाँ पे जो आर्टिसंस हैं वो अपना जो हुनर दिखाते हैं, मगर सरप्राइजिंगली हुनर हाट को ऑर्गेनाइज करती है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि अभी 2020 में कौन सा एडिशन चल रहा है हुनर हाट का, twenty second, twenty third, twenty fourth, twenty fifth. Very important question है यहाँ पर। ऑल राइट, सही आंसर मैं आपको बताऊंगा। सही आंसर यहाँ पर है ट्वेंटी थर्ड। यहाँ पे आप अगर देखेंगे हुनर हाट एक प्लेटफॉर्म है जो अपॉर्चुनिटी देता है आर्टिसियंस को, क्राफ्टमैन को कि यहाँ पे आके वो बिजनेस ढूंढे, अपने जो प्रोडक्ट हैं, अगर मान लो कोई पॉट है या फिर स्पेशल हैंडीक्राफ्ट है, ये यहाँ पर बेच पाएँ। और हुनर हाट का मेन काम है लार्ज स्केल एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना for master artisans and craftsman, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है ऑफ the आत्मनिर्भर भारत अभियान। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ट्वीट है बाय पीएम इंडिया। अच्छा, इसका एक थीम भी है, जान भी जहान भी, ठीक है, ये भी याद रख लेना, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज। आगे बढ़ते हैं। हिमगिरी आजकल काफी न्यूज में है। ये एक फ्रिगेट शिप है। प्रोजेक्ट 17A के अंडर 3 फ्रिगेट शिप बननी है, पहली लॉन्च हो चुकी है। आपको ये बताना है कि ये शिप कहाँ पर बनी है। ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, Hindustan shipyard limited, Hooghly dock and port engineering limited, Cochin shipyard limited या फिर garden reach ship builders and engineers. Very important question, tough बनाया है, एक बार इसको अटेंड कर लो आराम से। सो, यहाँ पर जो सही आंसर है, आपको क्या लगता है क्या हो सकता है यहाँ पे सही आंसर? देखिए सही आंसर यहाँ पर है option D, garden reach and ship builders and engineers. और यहाँ पे आप देख पाएंगे ट्वीट है पीआरओ डिफेंस कोलकाता की कि Indian navy ship Himgiri first of the 3 project 17A जो बन रही है आज के समय जीआरएसई में। अच्छा, जो ये फ्रिगेट है ये है स्टेल्थ फ्रिगेट। स्टेल्थ फ्रिगेट की खासियत ये होती है कि रेडार में आसानी से आती नहीं है, और फ्रिगेट प्राइमरली बनाई जाती है सबमरीन्स को सपोर्ट करने के लिए और डिस्ट्रॉयर शिप्स को भी सपोर्ट करने के लिए। So very important news, make sure to remember this. Moving forward, Indian Ocean Rim Association IORA आज के समय न्यूज में है क्योंकि फ्रांस अब बन चुका है twenty third member of the Indian Ocean Rim Association. आपको ये बताना है यहाँ पर कि इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर आपको मिलेंगे, बांग्लादेश में, ऑस्ट्रेलिया में, मेडागास्कर में या फिर मॉरिशस में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक बार इसको अटेंड कर लो। ओके, सो अब मैं आपको बताऊंगा इसका सही आंसर।
सही आंसर यहाँ पे है मॉरिशस। जी हाँ, मॉरिशस में मिलेंगे आपको इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के हेडक्वार्टर्स। इस टॉपिक पर बाय द वे मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई है, वो अभी आप देख सकते हैं। वहाँ पे आपको मिलेगी deeper knowledge about this topic. और जो मेंबर्स हैं इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के, ये आप देख लो, फ्रांस हो गया ट्वेंटी थर्ड मेंबर, बाकी जो 22 मेंबर हैं ये आपके सामने हैं। ईरान भी इसका मेंबर है, इंडिया मेंबर है, इंडोनेशिया है, पाकिस्तान, चाइना, यूएसए इसके मेंबर नहीं है। Okay, so moving forward, recently ISRO के पीएसएलवी रॉकेट के द्वारा लॉन्च करी गई कम्युनिकेशन सैटेलाइट CMS-01। आपको यह बताना है कि CMS-01 अंतरिक्ष में इसरो की किस सैटेलाइट को रिप्लेस करेगी। जी हाँ, CMS-01 बेसिकली है एक रिप्लेसमेंट सैटेलाइट। आपकी ऑप्शंस हैं जी सैट बारह, जी सैट तीस, जी सैट इकतीस या फिर जी सैट सत्रह। ऑलराइट, सो यहाँ पे जो सही आंसर है ये है ए जी सैट बारह। सी एम एस ज़ीरो वन इसका एक्चुअली इसरो ने पहले नाम रखा था जी सैट ट्वेल्व आर. जी हाँ, जी सैट ट्वेल्व आर, क्योंकि ये है एक replacement satellite for G sat twelve. G sat twelve भी है एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट, मगर अब ये ढंग से काम नहीं कर रही अंतरिक्ष में, तो अब इसको कर दिया है ग्रेवयार्ड जोन में। बहुत ही जल्दी ये धरती पे वापस क्रैश कर जाएगी, बहुत ही सेफ एरिया में, किसी को कुछ होता नहीं है, मगर इसकी जगह ले लेगी यहाँ पर सी एम एस वन। और सी एम एस वन का यहाँ पे फुल फॉर्म है कम्युनिकेशन सैटेलाइट जीरो वन। ये इसरो का अब नया इनिशिएटिव है, जो भी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट होगी उसको ये बोलेंगे ई ओ एस, और जो होगी कम्युनिकेशन सैटेलाइट इसको ये कहेंगे सी एम एस। तो E O S one recently launch हुई थी, अब लॉन्च कर दी है सी एम एस वन। अगली जो सैटेलाइट होगी कम्युनिकेशन सैटेलाइट, चाहे जो भी उसका पुराना नाम हो, उसको हम बुलाएंगे C M S two three four five. तो याद रखना काफ़ी आसान होगा। और सी एम एस वन का काम क्या होगा, देखिए ये प्राइमरली फोकस करेगी on tele education, tele medicine, disaster management और सैटेलाइट इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड करेगी इंडिया के रिमोट एरियाज में। ऑलराइट, सो लाल और हरी स्लाइड से हटके अब हम आ चुके हैं पर्पल स्लाइड पे। इसका मतलब ये है कि ये है क्वेश्चन फॉर यू ऑल, आपको ये आंसर करना है in the comment section below, क्योंकि इन द पास्ट ये क्वेश्चन आ चुका है एसएससी सीजीएल 2017 में। क्वेश्चन ये है कि जो फॉलोइंग ऑप्शंस हैं इसमें से कौन सक्सेसर थे ऑफ सिख गुरु हरकृष्ण जी। आपके ऑप्शंस हैं गुरु अंगद देव जी, गुरु तेग बहादुर जी, गुरु हरगोबिंद जी या फिर गुरु अमरदास जी। नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करिएगा। रिक्वेस्ट मैं आप सबसे ये करूंगा कि जो सही आंसर दे उसको दिल खोल के बिना किसी कंजूसी के उसको लाइक दीजिए, ताकि बाकी लोग जो सर्च नहीं कर पाते इसका आंसर उन्हें बहुत ही आसानी से इसका आंसर मिल पाए कमेंट सेक्शन में। और अभी तक आप सबने बहुत ही अच्छा काम किया है, so kudos to all of you. और वीडियो भी आपको अगर पसंद आ जाए तो सर को भी एनकरेज करने के लिए लाइक कर दीजिएगा वीडियो को and share the video as well. So ये है अंत आज के सेशन का। मिलता हूं आपसे कल। Thanks for listening and as always God bless you all.